ओके अलो फ्रेंट केसे हुआ आप सब में विसी और आप देखरें बाउन टू इन्वेस यूट्यूब चैनल इस वीडियो में हम बात करने वाले जो हमारा नेक्स्ट वीक है उसमें कौन से स्टोक हम स्विंग टेडिंग के लिए लेके जाएंगे कौन से स्टोक बाइन के लि मिल जाए अभी हम आचुके चाट के उपर तो इदर हम देखेंगे कौन से स्टोक हमारे बाइन के लिए oyn स्टोक हमारे सैलिंग के लिए तो जो हमारा पहला स्टोक है वह हिरो अभी इसको मैंने क्यों लिया तो अभी आप इसको देख रहे हैं तो यह राइजिंग चैनल में अपडाउन होके अपर जा रहा है और अगर आप यह चैनल में भी देखो तो यह क्या कर रहा है एक ब्रेक कर रहा है पिछले हाई को और वही यह हाई है उसको सपूट लेके मिल रहे थी वहाँ यह सपूट लेक पर गया बाद में यह रजिस्टन्स बन गया है इसका तो इसका ब्रेक आउट किया नीचा है उसके आसपस सपूट ले फिर से उसका ब्रेक आउट हो चुका है अभी यह इन फ्यूचर आपको यहां कहीं इस जोन में आपको क्या है प्र लेकिन प्रोपर बाइंग सिगनल आपको मिलना चाहे इसा है नहीं कि जहां इसे यहां पहुचा आप बाइंग के लिए जा रहे हो समझगे यह थोड़ा नीचे आने दो यह लाइन पे यह राइजिंग सपोर्ट लाइन मतलब ट्रेंड लाइन पे या तो यह होरिजन्टल अगर कोई प्रोपर बाइंग सेट सीगनल अप जाने का देता है तब आप इसमें बाइंग कर सकते है और एसा भी हो सकता है कि यह जो चैनल है उसका यह डाउनशैट ब्रेक आउट कर दे समझगे तब आप सेलिंग के लिए जा सकते हो लेकिन वो ब्रेक आउट प्रोपर ह बेखो गे तो पता चल जाएगा प्रोपर ब्रेक आउट किसे कहते तो यह प्रोपर ब्रेक आउट अगर डाउंसाइड देता है तभी आप इसमें सेलिंग के लिए जा सकते हो वरना क्या है कि आप इधर देखो बाइंग का कोई मुखा मिलता है तो आप इधर से बाइंग वे हो जाता है तब यह आप इसको अपनी वोच लिस्ट में लगा के रखो क्योंकि मेरे इसाब से यह बहुत अच्छा सेट अगर आप इसमें केचप कर लोगे कोई भी सैड अगर बाइंग सैड मिलता है तो सेलिंग सैड तो एक अच्छी ओपर्चुनिटी हो सकती है आपके ट्रेडिंग के लिए अब हम जो हमारा दूसरा श्टोक है वो देख लेते जो हमारा दूसरा श्टोक है वह मैंने लिया है बजाच फेन सब अभी इसको मैंने क्यों लिया तो आप देखरो एक अप साइड बाद में नीचे आया पिर से वही रजिस्टंस के पास से कर देता है तब आप इसमें selling के लिए जाओगे लेकिन इसका proper breakout होना चाहिए अगर proper breakout नहीं पता चल रहा तो कोई बात नहीं एक काम किजीए इसको break करके नीचे जाता है तो wait कीजे यहां से यह थोड़ा up पर आये और यह line पे फिर से resistance लेने की try करें, मतलब जो हमारा support है वो break हो चुका है, और अभी ये क्या कि pullback अपने support पे ले गया, मतलब जो हमारा support है वो resistance बनेगा, बाद में अगर ये इधर से नीचे जाने का sign देता है, तब आप इसमे selling कर सकते हो, तो जो जो हमारा budget फिंस होए, इसको आप selling के लिए लगा के रखो, अगर ये line का proper breakout हो जाता है तब आप इसमें selling के लिए जा सकते हो, और दोस्तों, अभी तक आपने इस वीडियो को like नहीं किया, हमारे channel को subscribe नहीं किया, तो please जारो like, comment and subscribe कर देना, क्योंकि हम एसे वीडियो हर दिन लेते आते, अभी जो हमारा next stock है, उसे देख लेते हैं, अभी जो हमारा इसके बाद का stock है, वो कौन सा है, तो इसके बाद का हमारा stock है, वो है IOC, अभी IOC को मैंने क्यों लिया, mostly ये मैं downside देख रहा हूँ, लेकिन हो सकता है, ये अपर भी breakout कर दे, तो जब ये अपर breakout करता है तो थोड़ा क्या है कि संभाल के trade करना है अगर downside proper breakout दे देता है तब आप इसमें एक अच्छी opportunity find कर सकते हो, तो आप देखे इधर एक बार क्या लिया, support लिया दूसरी बार support लिया, तीसरी बार action देखना होता है, कि वहाँ कैसा volume आ रहा है, वहाँ कैसी candle बन रही है, वो सब कुछ आप देखोगे तो आपको एक idea मिल जाता है कि ये proper breakout है या नहीं, अगर इसका proper breakout downside मिल जाता है तो आप इसमें selling के लिए जा सकते हो अगर upset breakout मिलता है तो थोड़ा सा wait कीजिए, थोड़ा upset जाने दीजिए, थोड़ा फिर से एक छोटा सा downside देगा, और फिर से अगर ये upset अपनी journey continue करता है तब आप इसमें upset के लिए जा सकते हो means कि upset जब breakout ये देता है तो आप इसमें थोड़ा सा देखिए थोड़ा wait कीजिए और बाद में ही कोई trade लीजिए, तो जो हुमारा IOC था, वो हुमारे एक triangle बना हुए, मेरे को लग रहा है personally, ये downside के लिए जा सकता है लेकिन जब ये जाएगा, आगे कुछ future में करेगा, तब ही हमें पता चलेगा कि ये actually में क्या करना चाहरा है मतलब एक downside breakout देगा, या upside breakout देगा तो आप अपनी watch list में ये सबी stock बना ही रखे, अगर proper किसी में breakout मिलता है, proper entry मिलते है, proper risk reward ratio के साथ मिलता है, और आप अपनी analysis कीजिए, अगर कुछ समझ में आ रहा है, तब ही trade लीचेगा, अभी जो हमारा इसके बाद का stock है, वो देख लेते अभी इसके बाद का जो हमारा stock है वो है रामको सिमेंट, ये बहुत ही एक अच्छा setup बना रहा है buying के लिए, क्योंकि आप देखे एक upside दी, बार्मेक नीचे है फिर से upside दी, वही resistance के तरह वर्क करा है, लेकिन ये वहाँ resistance लेके इतना नीचे भी नहीं जा रहा है समझ गये, तो हो सकता है कि in future ये जो resistance जोन है, उसको ये breakout करके अपर निकले, और अपने ही जर्णिया आगे की continue करे, तो जो ये level है, 665 का तो आप इसको proper देखिए मेरे इसाब से आप 670 ले सकते, अगर ये 670 के अपर प्रोपर निकल गया, प्रोपर इसका breakout हो गया, तब आप इसमें अपनी buying side के लिए entry बना सकते हो लेकिन अगर आपको क्या है कि ये सा ही नहीं कि 670 के जैसे ही अब हो निकला मैं buying कर लूँ, समझ गए बहुत सारे ऐसे लोग करते है, ऐसे प्रोपर breakout नहीं होता, आपको द्वोच करना होता है कि वो वहाँ क्या कर रहा है, वो लेवल को sustain कर रहा है या नहीं, समझ गए आप देखो दो point आपको क्या है कि बाद entry मिलेगी, वो चलेगा, लेकिन आपकी entry proper होनी चाहिए, जल्दबाजी में किसी भी time आपको entry नहीं लेनी चाहिए, बलही 2 रुपे वो आपको upper या down मिले, लेकिन proper entry मिलनी चाहिए, तो proper breakout का wait कीजिए, अगर proper breakout इसमें मिल जाता है, तो मेरे इसाफ से बहुत ही अच्छी opportunity हो सकती है आपके लिए in future, तो ये थे हमारे 4 टुक जो next week आपको help कर सकते है trading में, अगर ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो, तो please zero like, comment and subscribe कर दिया किजिए आप like, comment करोगे, तभी तो में motivation मिलेगा, और ये से वीडियो आगे लेकाएंगे, so please zero like, comment and subscribe कर देना, और जो हर वीडियो में बोलता हूँ, कि आप अपनी पहले analysis कीजिए, किसी को blindly follow करने की ज़रूरत नहीं है आप मेरो को भी blindly follow मत करो, किसी बुद बड़े चिए